दिल्ली में सैनिक स्कूल का नाम Shahid Bhagat Singh के नाम पर रखा जाएगा, जहां बच्चों को फौज में भर्ती होने की ट्रेनिंग दी जाएगी। क्या कुछ कहा, सुनिए।
तेईस मार्च है, शहीद-ए-आज़म भगत सिंह का शहादत दिवस है। कल ही के दिन भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव तीनों को फांसी पे लटका दिया गया। तीनों ने देश के लिए, देश को आज़ाद कराने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। इस मौके के ऊपर दिल्ली सरकार आज एक महत्वपूर्ण घोषणा करने जा रही है। आप सबको पता है कि बीस दिसंबर, पिछले साल बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को हमने कैबिनेट ने निर्णय लिया था और हमने ऐलान किया था कि दिल्ली में एक स्कूल बनाएंगे, ऐसा स्कूल बनाएंगे जहां पे बच्चों को फौज में भर्ती होने की ट्रेनिंग दी जाएगी। उनको ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वो एन डी ए में, नेवी में, एयरफोर्स में भर्ती हो सकें। उसके लिए उनको तैयार किया जाएगा, एक स्पेशल किस्म का स्कूल तैयार किया जाएगा। उस स्कूल का नाम हमने तय किया है कि उस स्कूल का नाम शहीद-ए-आज़म भगत सिंह के नाम पे रखा जाएगा। उस स्कूल का नाम होगा Shahid Bhagat Singh armed forces preparatory school. Shahid Bhagat Singh armed forces preparatory school. ये स्कूल पूरी तरह से फ्री होगा, सब कुछ फ्री होगा, रेजिडेंशियल होगा, यानी कि जितने भी बच्चे उसमें एडमिशन लेंगे वो सारे वहीं पे उनको हॉस्टल में रहना होगा। लड़कों का अलग हॉस्टल होगा, लड़कियों का अलग हॉस्टल होगा। और झरोदा कला में एक चौदह एकड़ की का कैंपस बनाया जा रहा है, वहां पे ये स्कूल पूरा स्टेट ऑफ the art, एकदम मॉडर्न स्कूल, आ, सारी सुविधाओं के साथ लैस ये स्कूल बनाया जा रहा है। जैसे आर्म्ड फोर्सेस में, फौज में ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज सिखाई जाती हैं, इसी तरह से स्कूल के अंदर बच्चों को ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज सिखाई जाएंगी और इन्हें एन डी ए, नेवल एकेडमी और दूसरी आर्म्ड सर्विसेज के लिए इन बच्चों को तैयार किया जाएगा। खासकर retired army officers, air force officers, naval officers को यहाँ पे लाया जाएगा ट्रेनिंग कराने के लिए। ये स्कूल दिल्ली के रहने वाले सभी बच्चों की, दिल्ली में रहने वाला कोई भी बच्चा इस स्कूल में एडमिशन ले सकता है। इसमें नौवीं क्लास में और ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन होगा। नाइन्थ क्लास में सौ सीट होंगी, ग्यारहवीं क्लास में सौ सीट होंगी। अभी तक इस साल से इसकी क्लासेस शुरू हो रही हैं तो अभी तक अट्ठारह हजार एप्लीकेशंस आ चुकी।